हलेलुया प्रभी येश्यो मसी की तारीफ हो प्रभी येश्यो मसी की धन्यवाद हो हाँ हलेलुया अस्राम की प्रापना सभा में आप लोगों को स्वागत करते हैं प्रबो आप सभी लोगों को बहुत आयत क्याशिशते प्रबो आपको अनुगरा दे समर्थ दे ताकत दे और अपने शांती से परमेश्वर आपको परिपोन करे और ब्लेस करे और परमेश्र अपने रोशने को प्रकाश का आपके उपर चमकाई एश्यमसी के समर्थी नाम में खालेलोहिया सभी सभी परमेश्र का धनेवाद करें इसलिए कि परमेश्र ने हर एक लोगों को बचाया चुडाया खाले लोहिया धनेवाद करें, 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 कि परमिश्य का वचन बार पर हमें धन्यवाद करने के लिए कहता है। धन्यवाद करो, धन्यवाद करो, उसकी स्तुथी करो, और उसकी महिमा करो, कितने लोग रोजाना परमिश्य का धन्यवाद करते हैं, कितने लोग, खालेलुया प्रभी शिमसी के तारीव कितने लोग परमेशर कर धन्यवाद करते हैं और उसके नाम को उचा करते हैं प्रती दिन आप जानते हैं दाउत के जीवन में बहुत बड़ी खास्यत थी कि वो परमेशर कर धन्यवाद करना कभी नी भूलता था रोजाना प्रभु को धन्यवाद करता था आज एक नौर्मल इंसन आप जब देखते हैं यदी आप आपको इसी सब्सक्राइब गार गिंद वेप्ट देता या कोई देता था आप उसे चया कहते हैं अप उसे चया कहते हैं धन्यवाद उसे क्या write भालेनोया देता है उन्हार अधर टाय। पर्मिष्य ते पर छूती बातों पर्मिष्य कहें धन्हार कें? भालेनोया भालेनोया संयव生ार, अभी है। कि रोजाना धन्यवाद करते हो कि परमेशों ने मेरा उध्धार किया कि रोजाना धन्यवाद करते हो कि परभू मेरे जीवन में दुद काम को किया कि अब धन्यवाद करते हो कि मुझे सांसे दिया कि अब रोजाना परभू का धन्यवाद करते हो जो परमिश्य को टाइम में खिलाता पिलाता है और अनुगरा और शांती देता है कि या इसके लिए प्रभू का धन्यवाद करते हैं प्रभू की महिमा करते हैं जो परमिश्य का धन्यवाद करता है वो प्रभू की महिमा करता है गार प्रभु की भहिमा का करने का मतला चमतकार उसके जीवन में होंगे इश्यू मसी के समर्थी नाम में प्रभी इश्यू मसी के तारिफ हो प्रभी इश्यू मसी का धन्यवाद हो जब हम पढ़ते हैं फर्स्ट क्रोनिकस चाप्टर 16 में और पहला वाचन से जब पढ़ते हैं और तब परमिश्र के संदुक ले आकर उस से तंबू में रखा गया जो दाओद ने उसके ले खड़ा कर रहा था और परमिश्र के समने होंबली और मेलबली चड़ा है जब दाओ परमिश्र के संदुक ले खड़ा चुका तब उसने यहवा के नाम से प्रजा का अशिरवात दिया और उसने क्या पुरूश्ट के सब इसरालियों को एक रोटी एक टुकड़ा मास और किश्मिश के ठिकिया पटवा दी तब उसने कई लेवियों को इसलिए ठहरा दिया कि यहवा के संदुक के सेवा टहल किया करें और इसराइल के परमिश्र यहवा की चर्चा उसका धन्यवाद और रस्तूती किया करें आप जानते हैं दाओत को संदुक दाओत पूर में नहीं तो बहुत ही दूर था और वो चाहता था कि वो परमिश्र का संदुक था जो चाहत परमिश्वर का संदुक जब वहां पर खड़ा कराया गया रखा गया तो वो धन्यवाद किया मूँ से बोल कर धन्यवाद इनफ नहीं है उसने क्या चड़ाया होम बली और मेल बली चड़ाया और इतना ही नहीं इस खुशी में सब लोगों को रोटी टिक्या और किश्मिश औ आतो रहा था क्योंकि वह परमिशर का वचन था वो सामरत अतवा काम कर रहे थी यदि कोई गलत इरादे से किसी के घर में गया तो श्रापीत हो जाता था लेकिन जब वह परमिशर का संदुक जब एक व्यक्तिकी घर में गया तो उसके खांदान पूरवां के वहां तक बहुत बड़ी बात थी, बहुत बड़ी जिसके घर मेरता था वो आशिश, हाशिशी थो कर बदल जाता था, प्रभी एशियमसी के तारीफ हो, प्रभी एशियमसी कते नेवाद हो, आज कितने लोगों के घर में परमिश्य क biss! तsce अ आपर क्या काम किया कि उसने लेवी को ठहरा दिया कि उसके सामने सेवा टहल किया करें और परमिश्व की यहवा की चर्चा और उसका धन्यवाद रिस्तुदी किया करें और उसका मुख्या कौन था आसाप था और उसके नीच जकरियात था फिर येल शमरोत येलिया और सब ना किये गए तब उसी दिन दाउद ने यहवा का धन्यवाद करने का काम आसःइए और उसकी भायों को सोप दिया और इसलि वाँ पर हम भाज़न को प्ढ़ते हैं यहवा का धन्यवाद करो उससे प्रातना करो देश-देश में उसके कामों का प्रछार करो उसका गीत गाओ, उसका भजन काओ, करो, उसके सबास्चरी कर्मों का ध्यान करो, उसके पवित्र नाम पर घमंड करो, यहवा की खोजियों का हरदे आनन्दी था, पढ़ सकते हैं 1 Chronicles chapter 6 from verse 1 से, खालेलुया, पहला इती हां, सूला अध्याय से अपढ़े उस वचन को, और हम 11 वचने पढ़ते हैं, यहवा और उसके समर्द को खोज करो, उसके दर्शन के लगतार खोज करो, उसके किवस्चरी कर्मों, उसके चमत करो, न्याए वचन असमरन करो, है उसके दास अजराल के व आज परमेश का वचन हमारे घर में है, लेकिन कोई धन्यवाद नहीं, कोई प्रेजिंग नहीं, कोई स्तूती नहीं, कोई कुछ नहीं, हालेलुया, प्रभी एश्यमसी के तारीफ हो, कोई धन्यवाद नहीं, कोई स्तूती नहीं, कोई परमेश की महिमा नहीं कर रहा है, प् जब कोई भी पत्य आती थी तो प्रभू का धनिवाद करना गुटने पहा आजाना और प्रभू उसे बचा लेना कि आप रुजाना आपके घर में प्रेजिऑंग होती है कि रुजाना प्रभू का धनिवाद करते हैं क्या वो जो परमिश्यक का संदूक आपके घर में अर्थात परमिश्यक का वचन क्या आप उसके वचन को पढ़ते हैं क्या धन्यवाद करते हैं स्मरण करके कि प्रभु ने मेरे अधार के मेरे जिए उनको ब्लस किया कि रुजाना धन्यवाद का तेदिया अप रुजाना धन्यवाद करते हैं मतलब वो सामर्थ को पैदा करेगी धन्यवाद की सामर्थ देखो प्रभू कैसे उसके जीवन में आस्च्योरी कर्मों को करता है श्युमसी के समर्थेना में हालिलुया रातना करता प्रव की महिमा कर ता उस की महिमा करता और येश्यो मसेखे समर्द कर पातना धन्यवाद और सेत्रा भीता उसका सुलाचन पढ़ते हैं तब दाओद राजा भीतर जाकर यह वाकर समुंग बैठर कहने लगा हे होवा परमेशर मैं क्या हूं मेरा घराना क्या है कि तुने मुझे यहां तक पहुँचा है परमेश्वर यह तेरे दिस्टी में छोटी सी बात ही क्योंकि तुने अपने दास के घराने के विशे में के बहुत दिन तक चर्चा किया और है यहावा परमेश्वर तुन्हें मुझे उंचे पद्र का मुनशी से जाना है जो महिमा तेरे दास पर दिखाई गई है उसके विशए दवत तुछ से और क्या कह सकता है कि तु तो अपने दास को जानता है यहहवा तुन्हें अपने दास के निम्मित और अपने मन के निसार ये बड़ा काम किया है कि तेरा दास उसको जान ले कि यहवा जो कुछ हमने अपने कानों से सुना है उसके निसार तेरे तुल्ले कोई नहीं और नो तुझे छोड़ कोई परमेशुर है प्रभी ये शुमसी के तारिफ हो और ऐसा बोलते हैं वो परमेशुर के धन्यवाद कर रहा है प्रभी की महिमा कर रहा है प्रभी की स्तूती कर रहा है और वो धन्यवाद जब देता था तो समर्थ उतरता था परमेशुर कभी शेक उतरता था हालेलूया और ये धन्यवाद की समर्थ के दोरा दाउत बचाये गया धन्यवाद की समर्थ के दोरा परमिशों ने से ब्लेस के रूचा करता किया धन्यवाद की समर्थ के दोरा असका जी और ब्लेस होते गया एशियों मसी के समर्थी नाम में इसलिए अपके घर में रोजाना प्रातना होना चाहिए प्रमिश्य का धनेवाद करना चाहिए बैटने चाहिए कठियो कर अपने परिवार में और धनेवाद को रुस्तुती की गेद को चांज लेकर प्रमिश्य के महिमा करते दस तारवली सा रांगिया रथा तालियों बजा बजा कर प्रब की महिमा करना शुरू कर रब की परस्तिती सेमने रहेगी अमेन धनेवाद की सा मर्थ प्रभी ये शिमसी के तारिव वह रोजाना रोजाना प्रमिश्य के वचन को पड़े ठैंक्स करे धनेवाद कर प्रभू मुझे बचाया मुझे चुड़ाया तो आगे भी बचाया कर चुड़ाया यहां तक लेकर आया तो प्रभू आगे भी अगवाई करेगा प्रमिश्वर हम अपकर धनेवाद करते हैं आये धनेवाद करें बोले परमेशा अपने मुझे चुन लिए आपका धन्यवाद करते हैं बोलो परमेशा अपने मेरे फाइनेस को बढ़ा है धन्यवाद करते हैं पर यहां तक लेकर आया तो आगे भी लेकर जाएगा परमेशा हम अपका धन्यवाद करते हैं धन्यवादेशू धन्यवादेशू तेरी तारिफो तेरी तारिफो तेरी तारिफो तेरी स्तुतियो तेरी महिमा हो सारी प्रार्थना को सुनके उत्तर दिने वाला परमेश्वर हम आपका धन्यवाद करते हैं थैंक यू थैंक यू जीजस थैंक यू जीजस हलेलुया तेरी तारिफो तेरी तारिफो तेरी तारिफो हलेलुया सर्वे शक्ति मन परमेशवर तेरे नाम की महिमा करते और तेरे नाम को उचा करते अद्बुधी उक्ति करने वाला पुराक्रमी परमेशवर तेंक्यो जीजस सच मचो हमारा परमेशवर महान है और सब कोई बदलने की ताकत और समर्ट रखता है जितने लोगों ने परमेशा का धन्यवाद किया परमेशा आपको खरी जन्हों को ब्लेस करे अनुगरा दे शांती स्थाबित करे आपकर जीवन से रात और अंधिरे को दूर करे हर एक दुष्टात्मा की काम आपकर जीवन स इस आत्मा पाइखियर के टौट इस नाम में लडाए जगड़े जो पड़़ा करते दुष्टात्मा बाइखियर की अगिए मिस्टात्मा इस अचारी ज़ाय बादे शुड़ा जो रात को दुष्टात्मा इस वक्नील रेसीव कर रहे हैं मैं ठाप वित शुश्ड़ात्मा को सुनक उत्तर देती है प्रभू तेरा धन्यवाद करते है तेरे नाम की महिमा करते है तेरे नाम को उचा करते है हालिलूया धन्यवाद एशू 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 अब ये श खान में डियाँ अलेलूुए मुश्यां की पता हूँ हुआ और आपके प्रात्मों की नियूत ता परेहला के और के जीन के चाहिए हुनाहीं गवाहियों को देना ना भूले और अपने भेट अपने त्यास के अपने आफ्रिंग और पिमर बैंके तुर दे सकते हैं लगतर प्रात्ना में बने रहें अड़े और खड़े रहें प्रभा में सदाना दित रहें आमेन प्रभा क्वाशिश दे आप सभी लोगों को जय मसेगी तेंक्यू जीजस